कि कैसे हो क्या कर neighbors घुक है कि आज हम ग्राइज का अगला लेक्चर देखेंगे कि इसमें हम बैसिकली क्या करेंगे सर्कल इसको कवर करेंगे कि बाफ में पिनुंद cycle 매णि करेंगे हम लोग यहां पर काफी helpful रहा ही है वन नोट करने के लिए स्टार्ट करते हैं आज हमारा next graph है circle दुनिया गोल है वह वाला circle ठीक है सबसे पहले देखिए यह हमारे पास क्या हो गया Cartesian plane यहां पर हम कहेंगे origin है next इसके बाद मान लीजिए मेरे पास कोई भी एक circle है radius r का यह मैंने बना दिया और इस circle के center के coordinates हो गए x1,y1 यह इसके coordinates हो गए तो इस circle की equation क्या होगी equation of this circle will be x-x1 whole square plus y-y1 whole square is equal to radius का square और यहां पर x,y क्या है x,y are points on the circle यह क्या हो गए इस circle के उपर points हो गए ठीक है तो कोई भी circle के उपर अगर आप point ले ले और इस equation में put कर दें तो वो इस equation को satisfy करेगा next अगर मैं x1 और y1 इनको 0 put कर दूँ 0,0 तो आपको शायद idea लगी गया होगा कि मैं कौन से point पर पहुंच जाओंगा जल्दी से देखें अगर मैं x1,y1 दोनों को 0,0 put कर दूँ then I will reach at the center तो यहाँ पर मैं जो center है उस पर पहुंच जाओंगा और यह center अब origin हो जाएगा तो उपर वाली equation काफी simple बन जाएगी and the equation will be x2 plus y2 is equal to r2 तो कोई भी ऐसा circle हो जो origin से पास करता हो ठीक है जिस सौरी कोई भी ऐसा circle हो जिसका center origin पे हो तो उसकी equation होगी x2 plus y2 is equal to r2 again xy circle के उपर points है एक जिस और देखें यहाँ पे यह तो हो गई equation of circle इसे दूसरी senses में भी लिखा जा सकता है और ways में भी लिखा जा सकता है कैसे कैसे सबसे पहले यह हमारे पास partition plane हुआ फिर हमने क्या किया एक circle को ले लिया तो आप देख सकते हैं काफी proportion सा circle है कोई बात नहीं और यहाँ पे हो गया मेरे पास यह distance r next आपको पता ही होगा अगर मैं यहाँ पे एक triangle बना दूँ एक लैट जससे कोई भी triangle ले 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 तो triangle की base x होगी और vertical y होगा अगें अगर मैं देखूं यह जो radius है यह कितना angle बना रहा है थिट्टा angle बना रहा है तो आप क्या कर लीजिए r के component ले लीजिए r का एक component हो जाएगा r cos theta x के along और एक component हो जाएगा r sin theta y के along तो अगर आपको कभी भी x is equal to r cos theta और y is equal to r sin theta कुछ ऐसे दे रखा है तो यह भी circle की equation को represent करता है कैसे दोनो equation को square कर दो और add कर दो तो जब आप square करेंगे तो left side में x square plus y square बनेगा right side में r square cos square plus sin square बनेगा तो आप again देख सकते हैं आपकी वही वाली equation आ जाएगी x square plus y square is equal to r square तो उपर वाला यह जो format मैंने लिखा है यह format भी किसको represent करता है circle की equation को ही represent करता है इसे दूसरी terms में भी आप बोल सकते हैं next आगे जब आप vector पढ़ेंगे तो vectors में आपको एक चीज़ बताई जाएगी और वो होगा r and it will be called position vector position vector तो आप लोगों को again पता होगा r position यह हम कैसे denote करते हैं x i cap plus y j cap plus z k cap यह circle क्या होता है टूडी में होता है तो हम basically उसे x और y में रखते हैं तो z वाली चीज़ हम नहीं denote करेंगे तो x की value रखतो x की value कितनी है r cos theta y की value कितनी है r sin theta तो आप देख सकते हैं जब भी आपके पास r cos theta और sin theta ऐसी चीज़ें आजएए जैसे कि मैंने यहाँ बनाया है इस type का कुछ आजए तो again यह represent क्या कर रहा है equation of circle को ही स्वारी बंद होगा यह थोड़ा से one not में problem आ रही है मेरे पास कुछ ज़्यादा ही और मैं इसे handle भी नहीं कर रहा rc height of rc पना तो again यह क्या है it is also equation of circle in vector form काफी सारी equations होती है लेकिन again as I said मैं हमेशा इसी के साथ deal करूंगा x square plus y square is equal to r square इसी में ही हम सारी चीज़ें पढ़ेंगे तो देखिए आप लोग आपको पता चल गया circle की equation कैसे होती है तो सबसे पहले मैं आप लोगों को एक question दे देता हूँ question हमारे पास है 9x square plus 9y square is equal to 36 यह मैंने दे दिया सबसे पहले तो find out करो कि क्या यह circle की equation है तो आप देखिए circle की equation जब भी आप लेंगे हमेशा x square और y square के साथ जो भी number होगा वो same होगा standard form में x square और y square के साथ हम हमेशा 1 लगा देंगे बट non-standard form में कुछ भी number लगा हो सकता है तो यहाँ भी 9 है यहाँ भी इस side भी यहाँ 9 हो गया तो यह क्या represent करेगा? अगर यहाँ 9 है दूसरी जगा 10 हो जाए यानि x square और y square के साथ same numbers ना रहें तो वो ellipse को denote कर देता है तो मैं क्या करता हूँ? दोनों को 9 से divide कर देता हूँ और मेरी equation बन जाएगी x square plus y square is equal to 36 by 9 that is 4 और 4 क्या होता है? 2 का square तो यहाँ से मेरे पास radius कितना आ जाएगा? 2 और center आपको पता ही होगा ऐसे circle का कहा होता है? origin पे 0,0 पे असली बंदर लग रहा ही है तो हाँ यह पता ने लंगूर whatever तो ऐसे कोई भी equation हो just check कीजिए कि वो किसको represent करेगी circle को, ellipse को, किसको वहाँ से हमारा question काफी easy हो जाएगा तो यह था circle circle में काफी सारी चीज़े और आपको मालूम होनी ही चाहिए जैसे circle की circumference circumference बोले तो एक तरह से इसका perimeter circumference perimeter, इसका 2 pi r होता है next, फिर circle का area pi r square होता है काफी basic सी knowledge है लेकिन आप इसे देख सकते हैं it will be pi r into r radius को दो बार खुद से multiply करना पड़ेगा जब जाके बात बनेगी तो circle का area हो गया circumference हो गया ठीक है equation हो गई ये छोटी छोटी चीज़े मालूम रखो सारे question निकलेंगे सारे के सारे question solve होंगे बिडू ठीक है तो circle का lecture इतना ही है ठीके रओ ठीके रओ झालेंगे, टूचि छोटी निके कारना है जैसे निके यागटेंगे